हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में एक ऐसे टॉपिक पर बात करने वाले हैं, एक ऐसा टॉपिक सीखने वाले हैं जिसमें मोस्टली बहुत से बच्चों को प्रॉब्लम आती है। तो देखिए, भिन्न में हम lcm लेना नहीं सीख पाते कि अगर हमारे पास इस तरीके से भिन्न आ जाए तो उसमें lcm कैसे लेते हैं। और इसमें मैं आपके लिए तीसरा क्वेश्चन बहुत ही स्पेशल लाया हूँ, तो वीडियो को एंड तक देखिए ज़रूर, क्योंकि वो क्वेश्चन आपको बहुत परेशान करता होगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए, तीन बटा दो प्लस पाँच बटा सात, आपको इसको सोल्व करना है भिन्न को। तो हम इसको कैसे सोल्व करेंगे? तो सबसे पहले क्या करेंगे, आपको टू का और सेवन का lcm लेना होगा। तो यहाँ पर देखिए, टू का और सेवन का मैं lcm ले देता हूँ, ठीक है। तो दो से लगा दीजिए, ये आ गया एक और यहाँ पर बचा सेवन। अब सेवन से लगा दीजिए तो ये आ जाएगा वन और वन, तो यानी कि टू इंटू सेवन कितना आ जाएगा, फोर्टीन। तो टू इंटू सेवन ये जो फोर्टीन आया, यहाँ पर देखिए जो फोर्टीन आया ये इसका lcm हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर हम इसको सोल्व करते हैं। अब देखिए फोर्टीन आ गया हमारे पास lcm. यहाँ पर आपको क्या करना होगा, इस फोर्टीन को आपको डिवाइड करना होगा टू से, इस टू से डिवाइड करना होगा। तो जब हम फोर्टीन को टू से डिवाइड करेंगे तो ये कितनी बार कट जाएगा, सेवन टाइम, ठीक है। तो यहाँ देखिए इस टू से जब हम फोर्टीन को डिवाइड करेंगे तो ये चलेगा सात बार, और उस सात की मल्टीप्लाई यहाँ इस थ्री में कर देंगे, तो तीन सते इक्कीस। तो यहाँ पर आप इक्कीस लिख दीजिए, प्लस का साइन है प्लस लगा दीजिए। अब आपको दूसरे वाले को भी ऐसे ही सोल्व करना है। इस फोर्टीन को सेवन से डिवाइड करिए, सात दूनी चौदह, ये दो बार कटेगा, तो उस दो की मल्टीप्लाई आपको इस पाँच में कर देनी है, तो पाँच दूनी दस, ठीक है। यहाँ पर देखिए इक्कीस प्लस दस आ जाएगा इकतीस बटा चौदह। तो ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। I hope आपके समझ आया होगा कि हम भिन्न के अंदर lcm कैसे लेते हैं। अब यहाँ पर देखिए एक ऐसी प्रॉब्लम और ले लेते हैं जिसमें हमें lcm निकालना होगा, यानी कि इस भिन्न को सोल्व करना होगा। तो आपको क्या करना है, पाँच का, दो का और छः का lcm लेना है सबसे पहले, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए फाइव टू सिक्स, इनका lcm ले लीजिए, दो से लगा दीजिए फाइव वन थ्री। अब यहाँ पर तीन से लगा दीजिए तो ये वैल्यू आ जाएगी फाइव वन वन। अब फिर यहाँ पर फाइव से लगा दीजिए तो ये वैल्यू हमें क्या मिल जाएगी, वन वन और वन। तो यहाँ पर देखिए पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस, तो यानी कि जो lcm आ गया इसका वो आ गया तीस। अब हम इसको सोल्व करते हैं। यहाँ मैं lcm ले लेता हूँ, lcm आ गया तीस। अब इस तीस को डिवाइड करिए पाँच से, जैसे मैंने आपको ऊपर कराया था। फिर आपके पास कितनी भी लंबी भिन्न हो आप इजीली उसको सोल्व कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए इस तीस को डिवाइड करिए पाँच से, पाँच छिंग तीस, ठीक है। तो यानी कि छः बार कटेगा ये, तो उस छः की मल्टीप्लाई यहाँ कर दीजिए इस तीन के साथ, तो तीन छंग अट्ठारह। अब देखिए प्लस का साइन लगा दीजिए, प्लस है तो प्लस लगा दीजिए। अब इस तीस को डिवाइड करिए इस टू से, तो जब हम तीस को टू से डिवाइड करेंगे, इस दो से डिवाइड करेंगे तो वैल्यू मिलेगी पंद्रह, और उस पंद्रह को मल्टीप्लाई कर दीजिए सेवन में, तो पंद्रह सत्ते कितना हो जाएगा, एक सौ पाँच। यहाँ पर लिखिए एक सौ पाँच।
अब यहाँ प्लस का साइन है, प्लस लगा दीजिए। अब इस तीस को डिवाइड करिए सिक्स से, इस वाले सिक्स से, ठीक है। यहाँ पर देखिए छः पंजे तीस, यानी कि पाँच बार कट जाएगा, और उस पाँच की मल्टीप्लाई इस नौ में कर दीजिए, तो नौ पंजे पैंतालीस, यहाँ पर आ गया पैंतालीस। तो वैल्यू क्या मिल जाएगी, वैल्यू मिल जाएगी हमें वन सिक्सटी एट। इनको ऐड कर दीजिए और डिवाइड में क्या आ जाएगा थर्टी। अब देखिए ये दोनों वैल्यू किसी वैल्यू से कट सकती है क्या, हम दोनों वैल्यू को इनको टू से काट सकते हैं, तो टू से काट दीजिए। टू से काटने पर ये मिल जाएगा फिफ्टीन और टू से काटने पर ये मिल जाएगा एट्टी फोर। तो आंसर क्या आ जाएगा, eighty four divided by fifteen. ये इस क्वेश्चन का आंसर होगा। I hope आपके समझ आया होगा। अब देखिए नेक्स्ट प्रॉब्लम, जो कि हमारे पास जब भी हम वेरिएबल की इक्वेशन सोल्व करते हैं उस टाइम हमारे पास इस टाइप की सिचुएशन बन जाती है, ठीक है। अगर आपके पास इस टाइप की सिचुएशन बनती है तो आप उसमें भी इसी तरीके से lcm ले, ले लीजिए। अब देखिए फाइव का और टू का lcm कितना आ जाएगा, टेन। इन दोनों का lcm आ जाएगा टेन, तो हम डिवाइड में लिखेंगे टेन। अब देखिए इस टेन को डिवाइड करेंगे टू से, तो यहाँ पर देखिए जब हम टेन को टू से डिवाइड करेंगे तो वैल्यू क्या मिलेगी, वैल्यू मिलेगी हमें फाइव, क्योंकि दो पंजे दस, ठीक है, तो वैल्यू मिलेगी फाइव और उस फाइव की मल्टीप्लाई इसमें हो जाएगी। तो यहाँ पर देखिए हम इस फाइव की मल्टीप्लाई कर देते हैं थ्री एक्स प्लस टू में। अब देखिए प्लस का साइन है तो प्लस लगा दीजिए। अब आपको क्या करना होगा, इस टेन को डिवाइड करना होगा फाइव से। तो जब फाइव से डिवाइड करेंगे पाँच दूनी दस, तो ये दो बार चलेगा, तो यहाँ पर इस टू की मल्टीप्लाई हो जाएगी। तो यहाँ पर देखिए दो दूनी चार और ये आ जाएगा चार वाई, यानी कि फोर वाई। तो आप इसको कैसे सोल्व कर सकते हैं, यहाँ पर देखिए आपको इसे सोल्व करना है पाँच तिया पंद्रह एक्स, पंद्रह एक्स प्लस यहाँ पर देखिए पाँच दूनी दस, तो आ जाएगा दस और प्लस में आ जाएगा फोर वाई डिवाइडेड बाई आ जाएगा टेन, ठीक है। हमारे पास ये वैल्यू आ गई। अब देखिए इसको आगे सोल्व करते हैं, इसको कैसे सोल्व कर सकते हैं, इसमें हम कुछ कॉमन लेके काट सकते हैं, इसमें हम अभी कुछ नहीं काट सकते, यानी कि हमारे पास यही फाइनल आंसर हो जाएगा, यही इसकी फाइनल वैल्यू हो जाएगी। I hope आपके समझ आया होगा। अब मैं एंड में आपको एक ट्रिक बताता हूँ इसी से रिलेटेड, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए पाँच और दो, ठीक है, हमें इनका lcm लेना था तो हमने lcm लिया दस, हमने तो ऐसे सोल्व किया। आप कैसे कर सकते हैं, आप lcm तो ले लीजिए दस इसका, पर अगर इन दोनों में कोई भी वैल्यू कॉमन नहीं है, जैसे दो और पाँच, इन दोनों में कोई भी वैल्यू कॉमन नहीं है, मतलब कुछ भी कॉमन नहीं है, तो आप क्या करेंगे, इनकी क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए। मतलब फाइव की मल्टी जो फाइव होगा इसकी मल्टीप्लाई इधर कर दीजिए इस वैल्यू में, और इस टू की मल्टीप्लाई इस साइड कर दीजिए। मतलब मैंने आपको ऐसे बताया ना कि आप डिवाइड करिए, आप टेन टेन को डिवाइड करिए टू से, फिर टेन को डिवाइड करिए फाइव से। तो इतना लंबा क्वेश्चन खींचने की बजाय आप क्या करिए, इस फाइव की मल्टीप्लाई यहाँ कर दीजिए और इस टू की मल्टीप्लाई यहाँ कर दीजिए। और ये तभी पॉसिबल होगा जब इन दोनों के बीच में कोई भी वैल्यू कॉमन नहीं होगी। जैसे यहाँ टू है और यहाँ फाइव है। अगर सपोज करिए अपॉन में यहाँ सिक्स होता और यहाँ एट होता तो तब आप ऐसा नहीं कर सकते, तब आपको इसी तरीके से सोल्व करना होगा। ठीक है, अब देखिए फर्स्ट क्वेश्चन, फर्स्ट वाली जो प्रॉब्लम थी वो भी इसी तरीके की थी। यहाँ पर देखिए टू में और सेवन में कुछ भी कॉमन नहीं है और हमने बेसिक मेथड से सोल्व किया है। आप ध्यान से देखिए यहाँ पर सेवन की मल्टीप्लाई हुई है क्योंकि यहाँ सेवन था तो सेवन की मल्टीप्लाई यहाँ हो गई और इस टू की मल्टीप्लाई यहाँ हो गई। यानी कि आप क्रॉस में मल्टीप्लाई कर सकते हैं कब, जब हमारे पास इन दोनों में कुछ भी कॉमन ना हो। मतलब ये टू है और ये सेवन है। I hope आपको समझ आया होगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you friends, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।